Hello friends, Narrine's Kitchen में आज मैं शेयर करने वाली हूँ आप सबके साथ Sandwich bread pakora की रेसिपी। जी हाँ, ये नॉर्मल सा ब्रेड पकौड़े की नहीं है, ये थोड़ा सा डिफरेंट तरीका का, डिफरेंट फ्लेवर से और डिफरेंट स्टाइल से आज आप सबको बनाना सिखाऊंगी, जो बहुत ही इजीली आप घर पे बना के रेडी कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर गैस में मैंने पैन चढ़ा दिया है और इसमें मैं वन टेबल स्पून के जैसे ऑयल डाल रही हूँ, ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है। ऑयल के हल्का गर्म होते ही इसमें मैं गोटा धनिया वन टीस्पून, गोटा जीरा वन टीस्पून, हींग वन चौथाई के जैसे, यहाँ अदरक मैं एक इंच ली हूँ, इसको ग्रेट किया हुआ है, ग्रेट कर ली हूँ। और ग्रीन चिल्ली दो लेके मैं इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डाल दे रही हूँ। थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखना है कि ये जले नहीं सारे चीज़। साथ ही साथ इसमें मैं थोड़ा सा ड्राई मसाला डाल रही हूँ, कश्मीरी मिर्च डाल रही हूँ, इससे बहुत अच्छा सा कलर आएगा। वन टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून के जैसे जीरा पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर भी वन टीस्पून डाल दे रही हूँ। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। फ्लेम बिल्कुल लो टू मीडियम रखिएगा, नहीं तो ये ड्राई मसाला तुरंत जल जाएगा तो आपका कलर और टेस्ट दोनों ख़राब हो जाएगा। अब साथ ही साथ इसमें मैं कसूरी मेथी डाल दे रही हूँ इसे वन टीस्पून के जैसे, और गरम मसाला पाउडर हाफ टी स्पून, ये होममेड गरम मसाला है, इसे भी अच्छे से बिल्कुल मिक्स कर लेना है। अब मैं यहाँ पर देखिए ये मैंने चार पोटैटो लिया था जिसे बॉईल कर ली हूँ। बॉईल साथ ही साथ इसे मैश कर ली हूँ, इसे डाल दे रही हूँ। मैं अच्छे से इसे मिक्स कर ले रही हूँ ताकि मसाला वगैरह सब जो हो अच्छे से मिक्स हो जाए। साथ ही साथ इसमें मैं वन टीस्पून या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिएगा। अब इसमें मैं थोड़ा सा और टेस्ट को बढ़ाने के लिए इसमें काजू थोड़ा सा इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में मैं कट कर ली हूँ, टू टेबल स्पून के जैसे डाल रही हूँ। किशमिश भी डाल रही हूँ मैं टू टेबल स्पून के जैसे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ। इसके जगह में आप वेजिटेबल भी डाल सकते हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में गाजर वगैरह काट के। अब ये हमारा जो है फीलिंग जो बिल्कुल बिल्कुल रेडी हो गया है, अच्छे से तैयार हो गया है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख देते हैं। चलिए जब तक हमारा फीलिंग ठंडा हो रहा है हम यहाँ पर बैटर रेडी कर लेते हैं। देखिए मैंने एक बाउल में यहाँ पर एक कप के जैसे बेसन ली हूँ। अब साथ ही साथ इसमें कुछ मसाले ऐड कर देती हूँ। वन टीस्पून के जैसे नमक, फिर से वही आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल दीजिएगा। मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ वन टीस्पून और साथ ही हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून के जैसे डाल रही हूँ। और थोड़ी सी कसूरी मेथी जो इसे हाथों से इस तरह से अच्छे से मीस के डाल दीजिएगा तो इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। साथ साथ ही साथ अजवाइन भी वन टीस्पून डाल रही हूँ। ये डाइजेस्ट के लिए बहुत ही अच्छा होता है, फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। साथ ही मैं यहाँ पर बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, बेकिंग सोडा नहीं यूज़ करना है, बेकिंग पाउडर डालना है। मैं यहाँ पर बेकिंग पाउडर वन टीस्पून डाल रही हूँ। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ पहले। अब इसमें मैं थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसे मिक्स करूँगी। देखिए पानी यहाँ पर वैसे तो मैं यहाँ पर दो कप डाली हूँ। आप अपने हिसाब से कभी बेसन मोटा पतला या पतला होता है, अपने हिसाब से थोड़ा बैटर की कंसिस्टेंसी देख लीजिएगा। देखिए इस तरह से मिक्स कर लेना है। ये हमारा इस तरह से अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें मैं थोड़ा सा धनिया पत्ता छोटे छोटे टुकड़ों में बिल्कुल बारीक कटा हुआ डाल दीजिएगा और अच्छे से फिर से मिक्स कर दीजिएगा। ये हमारा बैटर बन के रेडी हो गया है बिल्कुल। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर ब्रेड का स्लाइस ले लिया है। वही ब्रेड जो हम लोग रेगुलर यूज करते हैं खाने में, उसे देखिए इस तरह से चारों तरफ इसके जो कॉर्नर है इसको कट कर दे रहे हैं इस तरह से नाइफ से। यहाँ पर आप अपने हिसाब से जितना आपको पकौड़ा बनाना है, सैंडविच बनाना है, उसको उतना ही आप कट करिएगा। यहाँ पर मैं आठ दस ब्रेड के स्लाइस को कट कर लूँगी। देखिए इस तरह से कॉर्नर को कट करके निकाल लेना है। यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें अरेंज कर दी है। देखिए यहाँ पर हमारा बेसन, आलू का फीलिंग और ये ब्रेड भी मैंने कट करके रख लिया। साथ ही साथ ये दो तरह के चटनी रखे, ये कि ये टमाटो सॉस है और साथ ही में ये ग्रीन चटनी है। इसे और रेगुलर जैसे हम लोग ग्रीन चटनी बनाते हैं धनिया पत्ता और पुदीना के साथ, सिंपल हम लोग वैसी लेके ग्राइंड करके यहाँ पर रेडी कर लिया है। अब इसे इन सारी चीज़ों को थोड़ा साइड में करते हैं। मैंने यहाँ पर दो ब्रेड के स्लाइस ले लिए हैं। सबसे पहले मैं इन स्लाइस में चटनी लगाऊंगी। एक में इस तरह से ग्रीन चटनी अच्छे से चारों तरफ स्प्रेड कर दूंगी। दूसरे में मैं टोमेटो सॉस को देखिए इस तरह से कर दूंगी। ये बिल्कुल सैंडविच के प्रोसेस में करूंगी, इससे हमारा टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगेगा। अब जो हमने फिलिंग आलू का बना के रखा था उसे इसमें भर भर के रखना है, बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करना है। बिल्कुल हमारा अब टेस्टी सा जो फीलिंग है उसे अच्छे से इस तरह से चारों तरफ फैला लेना है। अब इसके ऊपर मैं ये जो दूसरा वाला ब्रेड है उसे इस तरह से कवर कर दूंगी और इस तरह से हाथों से थोड़ा सा हल्का सा प्रेस कर दूंगी और एक नाइफ की हेल्प से इस तरह से हम बीच से कट कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा से वन साइड में रेड, बीच में येलो और ग्रीन, बिल्कुल सैंडविच जैसा लिख रहा था ना, पूरा सैंडविच बन के रेडी हो गया है। अब दूसरी तरफ हमने कढ़ाई पे इधर तेल गरम करने के लिए रख दिया था। अब इस तरह से एक हम इस तरह से पकौड़ा को लेंगे, सैंडविच को लेंगे। अब हम इसे जो बेसन हमने रेडी करके रखा था उसमें इस तरह से पहले हम साइड में कॉर्नर को इस तरह से इस तरह से बैटर में डिप करते हुए इसके मुंह को बंद कर देना है और इसे तुरंत ये का प्रोसेस जल्दी जल्दी करना है और तुरंत दोनों साइड भी इस तरह से हमें कोट कर लेना है बेसन का और हमें तेल में इस तरह से एक एक करके छोड़ते जाना है। तेल हमारा बहुत हाई फ्लेम में नहीं रखना है, मीडियम फ्लेम पे रखना है, नहीं तो हमारा पकौड़ा जल जाएगा और अंदर कच्चा कच्चा लगेगा, खाने में टेस्ट नहीं आएगा। देखिए इसी तरह से एक के बाद एक हम करके यहाँ पर डाल दिए। हमारे कढ़ाई में चार के लिए जगह था, हम चार ही डाल दिए हैं। अब इसे हमें थोड़ा देर पकना देना है। जब एक साइड अच्छे से हमारा पक जाए, थोड़ा गोल्डन ब्राउन हो जाए, तो हम दूसरे साइड टर्न कर देंगे। ये देखिए हम यहाँ पर अब दूसरे साइड में टर्न कर दे रहे हैं। देखिए कितना अच्छा से कलर आया है, बिल्कुल अच्छे तरीक़े से, परफेक्ट तरीक़ा से एक साइड में हमारा पक चुका है। कलर भी बहुत अच्छा से आ गया है। अब ये हमारा दूसरे साइड में भी पक गया है। देखिए अब हम इसे निकाल लेंगे। देखिए वाह, कितना अच्छा सा कलर आया है, कितना प्यारा सा देखिए कलर आया है, गोल्डन कलर आया है, बिल्कुल क्रंची बना है। इसी तरह से हम सारे पकौड़े को तल लेंगे सबसे पहले। ये देखिए हमारा Sandwich bread pakora बन के रेडी हो गया है। ये बहुत ही फटाक से बन जाने वाला, बहुत ही टेस्टी सा बन जाने वाला ये Bread chop है। आप इसे ज़रूर से एक बार घर पे बनाइएगा। मैं आपको इसकी क्रंचीनेस दिखाती हूँ। देखिए ये कितना कुरकुरा और कितना ही क्रंची बना है। तो आपने देखा ये कितना ही क्रंची बना है, बाहर से अंदर से आपका उतना ही सॉफ्ट होगा, क्योंकि हमारा आलू का फिलिंग है और हमने अंदर में सॉस चटनी वगैरह डाले हैं। इसे आपको कट करके दिखाते हैं। देखिए किस तरह से इसका कलर निखर के आया है, कितना अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स एक बार ज़रूर से आप इसे ट्राई कीजिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर तो ज़रूर से कर दीजिएगा और हमें Facebook और INSTAGRAM में भी ज़रूर से फॉलो कीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह का एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।